नमस्कार, आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं the news आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। जब से प्रेसिडेंट भवन के द्वारा जो इनविटेशन कार्ड गया है G20 के रात्रि भोज के लिए, उसमें लिखा गया है प्रेसिडेंट ऑफ भारत, तब से विपक्षी गठबंधन में तहलका मचा हुआ है। संभावित सी बात है। आपको बता दें, अब दिल्ली के arvind kejriwal बौखलाहट में हैं और कह रहे हैं कि ये 140 करोड़ लोगों के साथ गद्दारी कर रहे हैं, ये संविधान को बदल रहे हैं। अगर हमने india alliance नाम रखा तो ये भारत रख रहे हैं। ये क्या अलायंस से इतने घबरा गए हैं कि यहां पर इन्हें नाम बदलने की जरूरत पड़ गई। जी हां, इस वक्त की बड़ी खबर ये आ रही है, india alliance यहां पर बौखलाहट में है जब से वो इनविटेशन जो G20 के रात्रि भोज के लिए कहा गया है, राष्ट्रपति भवन से ये प्रसारित हुआ है कि राष्ट्रपति के नाम पर ये लिखा गया है प्रेसिडेंट ऑफ भारत, ना कि president of India. President of India ना लिखने से विपक्षी गठबंधन में बौखलाहट है। देखिए, arvind kejriwal कह रहे हैं, संजय सिंह का बयान सामने आ गया है, mamata banerjee एक्टिव हो गई है और मैं आपको तीनों के बयान को बारी-बारी से बताऊंगी। सबसे पहले चलते हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री के पास, arvind kejriwal के पास। arvind kejriwal मीडिया से बातचीत कर रहे थे, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया है, कह रहे हैं मुझे अभी इसकी आधिकारिक सूचना नहीं है, उड़ती हुई खबर आई है और अगर ये उड़ती हुई खबर सच है तो ये संविधान पर अटैक है, 140 करोड़ लोगों के साथ गद्दारी है। ये क्या अलायंस के लिए अपना नाम बदल देंगे? ये क्या इतने घबरा गए हमारे अलायंस से? देखिए, केजरीवाल जी को लग रहा है ये तो इतना बड़ा ऐतिहासिक निर्णय लिया गया है, एक तरफ विदेश के नेता भारत आ रहे हैं, भारत की जमीन पर अपना कदम रखेंगे, भारत के लिए सौभाग्य होगा, उसमें इन्हें ऐसा लग रहा है कि विपक्षी गठबंधन को Narendra Modi बहुत ज्यादा उससे डरे हुए हैं। जबकि आपको बता दें, Narendra Modi का पूरा फोकस अभी G20 पर है। G20 के मद्देनजर सरकार अहम फैसले ले रही है। पूरी दिल्ली को, राजधानी दिल्ली को दुल्हन की तरह सजाया गया है और एक तरफ देखिए विपक्षी गठबंधन और एक तरफ देखिए विपक्षी गठबंधन को यह लग रहा है कि सब विपक्ष की सभी कामों को गठबंधन के मद्देनजर किया जा रहा है। arvind kejriwal कह रहे हैं क्या होगा अगर INDIA गठबंधन अपना नाम बदलकर भारत गठबंधन कर ले। देखिए, सभी Congress के नेता हो जाए यही बात कर रहे हैं, केजरीवाल भी यही बात कर रहे हैं। अगर गठबंधन का नाम भारत हो जाए तो क्या ये करेंगे? तो देखिए, जनता ये कह रही है कि आप कर लीजिए, अगर आपको गठबंधन का नाम भारत करना है या INDIA गठबंधन को कह रही है जनता, तो आप भारत कर लीजिए, इससे अच्छा है BJP कमजोर होती दिखाई देगी। अगर आपको ऐसा लगता है कि BJP इससे मजबूत हो रही है तो। आगे मैं आपको बता दूं, उन्होंने कहा क्या वो BJP नाम भारत बदल देंगे? मतलब उन्हें ऐसा लग रहा है अगर हम भारत रखेंगे तो ये पूरे देश का नाम BJP कर देंगे। ये arvind kejriwal का सोचना है, उनकी सोच है कि विपक्षी गठबंधन के डर से Modi सरकार भारत का नाम BJP कर देगी, ये कह रहे हैं arvind kejriwal की राजनीतिक समझ देखिए। इसके साथ इन्होंने कहा कि ये जो व्यवहार है, क्या इससे जनता को फायदा होगा, क्या इससे महंगाई बेरोजगारी कम हो जाएगी? अगर one nation one election हुआ तो महंगाई बढ़ जाएगी। देखिए one nation one election पर भी आ गए। इन्होंने पहले भारत के बारे में बयान दिया और फिर इन्होंने one nation one election की बात की कि कम से कम छह छह महीने में तो भैया शक्ल दिखानी पड़ती है, काम करना पड़ता है, ये पांच पांच साल में फिर आएंगे। arvind kejriwal को ये भविष्यवाणी हो रही है कि केंद्र सरकार अगर one nation one election लेकर आएगी तो पांच साल पर अपना मुंह दिखाएगी, पांच हजार का सिलेंडर कर देगी और कहेगी दो सौ रुपया कम कर दिए। ये बयान है arvind kejriwal के। चलिए चलते हैं ममता दीदी के पास, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री। वो कह रही हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, इंडियन, हम ये नाम से भारत के संविधान को जानते हैं, अलग बात है हिंदी में उसको भारत का संविधान कहते हैं। ये गठबंधन के नाम से फंसे हुए हैं, ये mamata banerjee का मानना है कि उन्हें ऐसा लग रहा है कि हम इंग्लिश में INDIA कहते हैं, हिंदी में भारत कहते हैं, इसमें क्या है, इसमें क्या बदलना था। ये mamata banerjee ने अपनी भाषा में कहा है और उन्होंने कहा है कि G20 के रात्रि भोज के निमंत्रण में इंग्लिश में भारत लिख दिया गया है, ये गलत है, ये धोखा है। हम INDIA और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं, वह हिंदी में भारत संविधान कहलाता है, हम सभी भारत कहते हैं, इसमें नया क्या है, क्या जरूरत थी इसको बदलने की। INDIA नाम पूरी दुनिया जानती है, दुनिया भर के लोग हमारे देश को INDIA कहते हैं। ये mamata banerjee के बयान है, mamata banerjee की प्रतिक्रिया सामने आ गई है। और देखिए केवल एक राग प्रेसिडेंट ऑफ भारत क्या लिखा गया, पूरा बवाल राजनीति के गलियारों में मचा हुआ दिखाई दे रहा है। और अगर ये हो गया, अगर इसका प्रस्ताव आ जाता है, ऐतिहासिक फैसला Modi सरकार का बताया जा रहा है। आगे मैं आपको बता दूं, उन्होंने कहा अब अचानक से क्या हो गया कि उन्हें देश के नाम बदलने की जरूरत पड़ गई। पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री को यह बहुत डर सता रहा है कि आखिर देश का नाम क्यों बदला जा रहा है। उन्होंने कहा कि सब कुछ ठीक था, हम हिंदी में भारत कहते हैं, इंग्लिश में INDIA कहते हैं, क्या जरूरत है इन्हें नाम बदलने की। चलिए, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री को दिक्कत इसलिए हो रही है, अभी इन्हें केंद्र के हर एजेंडे पर विरोध करना है। और वैसे भी हम देखते आ रहे हैं mamata banerjee अभी पूरी एक्टिव हैं। I.N.D.I.A गठबंधन में वो ऐसा दमखम दिखा रही है कि गठबंधन के बीच सब ठीक है। लेकिन आपको बता दें, पश्चिम बंगाल से यह खबर सामने आ रही है कि वहां पर तीसरे मोर्चे की तैयारी है, अभी फिलहाल खबर आई है। देखने वाली बात होगी इस पर पुष्टि कब लगती है। लेकिन पश्चिम बंगाल में mamata banerjee भी सेफ नहीं है, उनके सामने चारों ओर से वो घिरी हुई हैं। और आपको बता दें, केवल BJP नहीं, Congress भी लड़ेगी, कम्युनिस्ट पार्टी भी उनसे लड़ने वाली है। mamata बनर्जी खुद अभी अपने आप को सोच रही है कि INDIA गठबंधन के लोग उनसे नहीं लड़ेंगे तो वो उनकी भूल होगी, और वैसे भी इस भूल को Congress पार्टी संभालती हुई नजर आ रही है और इस भूल को पहले ही arvind kejriwal कर चुके हैं। मतलब कि arvind kejriwal राजस्थान जाते हैं और कहते हैं यहां पर हम आएंगे तो बिजली भैया फ्री देंगे। तो देखिए गठबंधन में कुछ ठीक नहीं है, इसके हर दिन ऐसी खबरें सामने आती है, ऐसे सूत्र बता रहे हैं कि गठबंधन में कुछ भी ठीक नहीं है। अब भारत नाम रखने से गठबंधन को यह सबसे तगड़ा झटका लगेगा। और देखिए 18 से 22 सितंबर के बीच आया है केंद्र सरकार के द्वारा, उसमें यह फैसला लिया जा सकता है। एक तरफ one nation one election, एक तरफ INDIA वर्सेस भारत। देखिए ये दो दांवपेच केंद्र ने फंसाए हैं और इसमें दलदल में, खाई में केंद्र सरकार के सामने विपक्षी गठबंधन गिरता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि विपक्षी गठबंधन का एक एजेंडा है, हम भारत के लोगों को जोड़ रहे हैं, INDIA की गरीब जनता को जोड़ रहे हैं, हम आ, काम करेंगे, संविधान पर अटैक नहीं होने देंगे। अब मैं आपको बताती हूं संजय सिंह, राज्यसभा सांसद इनके, जो हमेशा उनको फटकार लगती रहती है सदनों में, संजय सिंह आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद हैं। उन्होंने कहा है मुझे समझ में नहीं आता कि Modi सरकार को अंबेडकर से नफरत क्यों है। देखिए जनता को एक गलत कन्वे करना ये राजनेताओं का करना है, राजनेताओं की करनी धरनी इसी बात पर टिकी रहती है कि जनता को किस तरीके से गलत मैसेज दिया जाए। एक बार भी Modi सरकार ने अंबेडकर का नाम नहीं लिया है, केवल प्रेसिडेंट ऑफ भारत लिखा है। और इस पर यह राजनीति कर रहे हैं संजय सिंह कि ये गठबंधन के नाम से डर गए हैं, ये तो बाबा अंबेडकर जी से नफरत करती BJP है। इसका जीता जाता एग्जाम्पल है कि ये संविधान के मद्देनजर भी नहीं, संविधान के ऑपोजिट हटकर INDIA का नाम भारत कर रहे हैं। ये संजय सिंह के बयान थे। तो देखिए इसमें आपने देखा किस तरीके से अलग-अलग नेताओं के बयान सामने आने लगे हैं, प्रतिक्रियाएं तेज हो गई हैं और इस तरीके से उन्होंने कह दिया कि ये गलत है, संविधान पर अटैक है, संविधान में हमारे भारत का नाम है और ये भारत के नाम को क्यों बदलना चाह रहे हैं। हिंदी में हम भारत कहते हैं, इंग्लिश में INDIA कहते हैं, पूरे देश भर में इसको INDIA के नाम से जाना जाता है, तो आखिर इसमें छेड़छाड़ क्यों? Modi सरकार के वोट कम हो जाएंगे। देखिए kejriwal ने भी यही कहा, Modi सरकार के वोट चार कम हो जाएंगे, इसी वजह से ये कर रहे हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आने वाले समय में ऐसा लग रहा है कि ये BJP कहीं भारत का नाम ना कर दे। तो देखिए ये kejriwal के सपने हैं और kejriwal को ऐसा लग रहा है कि आने वाले समय में BJP नाम अपना भारत के नाम पर ना कर दे, मतलब जबकि ऐसी कोई चर्चा भी नहीं है, ना ये सही है, ये है उल जुलूल बातें जो kejriwal करते नजर आते हैं। कुछ भी मतलब एक पार्टी का नाम देश के नाम से जोड़कर देख रहे हैं, तो यह दिखा रहा है कि BJP को वो कितने मजबूत तरीके से देखते हैं, उनके सामने चुनौती है कैसे भी करके BJP को सत्ता से उखाड़ फेंकना है। हालांकि अभी कहा जा रहा है ये एकमात्र सपना है, क्योंकि इतनी कमजोर BJP नहीं, इतनी कमजोर केंद्र नहीं कि आने वाले लोकसभा चुनाव के पहले गठबंधन से डरकर कुछ ऐसे ऐतिहासिक फैसले ले। फिलहाल ये फैसला केंद्र का, अब देखिए इस पर मुहर नहीं लगाई गई है। mohan bhagwat की मांग थी, mohan bhagwat के बाद ये इशारा छिड़ा और देखिए प्रेसिडेंट ऑफ भारत लिखा गया है, उसी के बाद से कहा जा रहा है कि विशेष सत्र में ये जरूर प्रस्ताव Modi सरकार लेकर आने वाली है, इशारा पहले दे दिया। अब आप इस खबर को किस तरीके से देख रहे हैं हमें जरूर कमेंट करें। kejriwal के बयान आप किस तरीके से देख रहे हैं? ये 140 करोड़ लोगों पर धोखा है, ये क्यों नाम बदल रहे हैं, ये गठबंधन से डरे हुए हैं। और mamata banerjee कह रही हैं ये क्या जरूरत थी बदलने की, इसको बदलने की कोई जरूरत नहीं थी, केंद्र की मंशा, केंद्र की नीयत ठीक नहीं है। जरूर बताएं। बहुत शुक्रिया।